HELLO ALL, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम आ, करने वाले हैं, देखेंगे हम आज की इस रीडिंग में। आ, सबसे पहले मैं बता दूं कि आ, मुझे नहीं पता कि लॉन्ग रीडिंग होगी, शॉर्ट रीडिंग होगी, क्या होगी, कोई आइडिया नहीं है। जब तक आ, कहते हैं कि जब तक आ, मैं अच्छा फील करूँगी मैं रीडिंग करूँगी, ठीक है। लॉन्ग हो शॉर्ट हो जैसा भी हो आ, मैं वैसा करूँगी, ठीक। तो ये इन्फॉर्मेशन सबसे पहले थी। और आज की रीडिंग का टॉपिक मैं आपको बता देती हूँ। रीडिंग का टॉपिक जो है, आज की रीडिंग का टॉपिक रहने वाला है आप लोगों के लिए कि KYA WO AAPKE LIYE रोते हैं, ठीक है। ये हम आज की इस रीडिंग में देखेंगे, ठीक। तो candle wax के द्वारा मैं सबसे पहले आपकी रिलेशनशिप का जो है आप दोनों के बीच में क्या कुछ हुआ है, कैसा रिलेशन है अभी करंट में, और KYA WO रोते हैं या नहीं ये भी हम देखेंगे, आप रोते हो या नहीं ये भी हम देखेंगे, ठीक है। तो दोनों की एनर्जीज़ को मैं चेक करने वाली हूँ, किसी एक की एनर्जी को चेक मैं नहीं करूँगी, दोनों की एनर्जीज़ को चेक करूँगी, ठीक है। तो मेरे साथ बने रहो। चलो फिर अपने पर्सन को क्या करना है आपको, आपको पता है ना कि आपके पर्सन को आपको आ, याद करना है, यानी कि आप अपने पर्सन को आंखें बंद करके महसूस करो कि आपके आसपास ही है वो, ठीक है, आपके पास में है वो। जनरल रीडिंग है और जिनको भी मुझसे personal reading लेनी है व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको सारी डिटेल्स दे दी जाएंगी और personal reading paid reading होती है, ठीक है। ओके, सो मैंने कैंडल को जला लिया है। चलो देखते हैं कि आपके पर्सन और आपके बीच का रिलेशन अभी कैसा है, ठीक है। चलो, ओ यहाँ पे एक जो है मुझे दिख रहा है हार्ट, ठीक है। यहाँ पे दिख रहा है कि एक दिल बना हुआ है और दिल में दोनों ही एक दूसरे से कनेक्ट है। तो मुझे नज़र आ रहा है कि आप दोनों जो है एक दूसरे से दिल से कनेक्ट हो, दिल से बहुत प्यार करते हो आप, आपके पर्सन भी आपसे बहुत प्यार करते हैं। सोलमेट कनेक्शन है आप दोनों का, ऐसा मुझे नज़र आ रहा है। ऐसा दिखता है जैसे कि आपने हार्ट चक्रा पे आपने बहुत वर्क किया है, आपके पर्सन ने भी वर्क किया है। दोनों जो है ना एक दूसरे को दिल से चाहते हो, दोनों की चाहत यहाँ पे मिल रही है, दोनों की सोच मिल रही है यहाँ पे, दोनों एक दूसरे की पसंद नापसंद दोनों की मुझे दिखती है कि हाँ मिल रही है। और काफ़ी हद तक चीज़ें जो है ना आपकी मिलती हैं। हर एक चीज़ तो मैं नहीं करूँगी, लेकिन कुछ हद तक चीज़ें काफ़ी मिलती हैं आप दोनों की, ठीक है। कुछ ऐसे सिचुएशंस नज़र आ रहे हैं, कुछ ऐसी चीज़ें नज़र आ रही हैं जो कि आपको भी पसंद है, आपके पर्सन को भी पसंद है। आ, तो यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके जो पर्सन हैं आपसे बेहद प्यार करते हैं और आप भी बहुत प्यार करते हो अपने पर्सन से, ठीक है। नहीं मिलने पे, नहीं बात करने पे अजीब सी बेचैनी होती है, बेचैनी सी रहने लगती है, आपको भी होती है, आपके पर्सन को भी होती है। दोनों ही एक दूसरे के लिए बेचैन फील करते हो। यहाँ पे अभी कनेक्शन में मुझे नज़र आ रहा है कि बहुत सारे मेरे व्यूअर्स अभी नो कांटेक्ट में हैं, लेकिन फिर भी आप उनकी धड़कन महसूस कर पाते हो। आप जो है अपने पर्सन का कहते हैं ना कि उनकी खुशी, जब वो दुखी होते हैं या फिर जब भी वो बेचैन होते हैं, आपका मन बेचैन होने लगता है, आप उदास हो जाते हो, आप आप तकलीफ़ में हो जाते हो, आपको एक एक लगता है कि वो आवाज़ दे रहा है, वो बुला रहा है, बुला रही है, इस तरीके का एहसास मुझे नज़र आ रहा है। और आपके आपके जो दिख रहा है कि आपके जो पर्सन है, ठीक है, ये भी काफ़ी हद तक चाँद को देखना इनको बहुत ज़्यादा पसंद है। चांदनी रात में बैठना, चाँद को देखना बहुत ज़्यादा पसंद है। और यहाँ पे ये पर्सन मुझे जो है ना अकेले में जब कोई नहीं रहता है उस टाइम ये चाँद को देखते हैं, चाँद को बैठकर देखना और फिर उससे अपनी बातें कहना, मुझे लगता है कि आप दोनों ही करते हो। तो यहाँ पे ये एक चीज़ नज़र आ रही है। और यहाँ पे ऐसा भी है कि आपके आपके जो पार्टनर हैं, ठीक है, आप दोनों के बीच में जैसा कि मैंने कहा बहुत सारे लोग कांटेक्ट में हो सकते हैं, बहुत सारे लोग नो कांटेक्ट में हो सकते हैं। तो मुझे बहुत सारे लोग लगभग लगभग नो कांटेक्ट में ही दिख रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे कुछ ऐसा भी है रीडिंग में ऐसा भी दिख रहा है जैसे कि एकदम से अचानक से आप आपके रिलेशनशिप में ये बदलाव आ चुका है। अचानक से आप दोनों का रिलेशन जो इतना प्यारा, इतना खूबसूरत, जो दोनों एक दूसरे से कोई बात नहीं छुपाते थे, जो दोनों एक दूसरे को बताए बगैर नहीं रह सकते थे कुछ चीज़ें, तो वो मुझे दिख रहा है कि आप और आपके पर्सन के बीच में थोड़ा कुछ ऐसा दिखता है जैसे कि झूठ का सहारा लिया गया है, एक कुछ बातें हैं जो छुपाई गई हैं और इसकी वजह से अचानक से जो है नो कांटेक्ट सिचुएशन आया है। अचानक से आपके पर्सन ने आपको ब्लॉक कर दिया, आपने ब्लॉक कर दिया। कुछ देखो छोटी मोटी भी लड़ाई हुई है कुछ लोगों की, लेकिन ये एक्सपेक्टेशंस नहीं थी कि आपके पर्सन आपको ब्लॉक करेंगे, लेकिन अचानक से इन्होंने ब्लॉक कर दिया है आपको, ठीक है। और काफ़ी हद तक जो है आपने कांटेक्ट करना चाहा है इस पर्सन से, बात करनी चाहिए है, लेकिन ये पर्सन ने कोई आंसर नहीं दिया है आपको, कुछ नहीं कहा है आपको, कुछ ऐसी क्लैरिटी नहीं दी है आपको। तो मुझे यहाँ पे ऐसा दिखता है ये पर्सन का कि काफ़ी हद तक ये पर्सन जो है ना चीज़ों को नॉर्मल तो करना चाहते हैं, बट यहाँ पे हो नहीं रहा है, ठीक है। क्योंकि आप आपने अभी अपने रिलेशनशिप में हंड्रेड परसेंट दिया, आपने हर एक तरीके से चाहा अपने पर्सन को मनाना, इनसे बात करना, लेकिन ये पर्सन मुझे उतने वैसी एनर्जी में नज़र नहीं आते हैं कि ये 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 बात करे आपसे या फिर ऐसा ऐसा कुछ कहे आपसे, जो कि मुझे दिख रहा है कि आपके पर्सन ने आपको इग्नोर करना स्टार्ट किया है, आपको एकदम से आपकी फीलिंग्स, आपके इमोशंस की कोई कदर नहीं है ना। आप यही सोच रहे हो कि इतना प्यार करने वाला पर्सन का पता नहीं कैसे इतना बदल गया, क्या हुआ है उसे, इतना कोई बड़ा बात भी नहीं हुआ, फिर भी ये पर्सन ऐसा क्यों कर रहा है, क्यों कर रही है। आप अपने अंदर मन ही मन ये सवाल कर रहे हो। यहाँ पे आप दोनों के रिलेशनशिप में बहुत आ, मुझे मिसअंडरस्टैंडिंग्स भी नज़र आ रही हैं। आपके पर्सन ने आपको गलत समझा है, कुछ ऐसी बातों को लेकर के ये पर्सन जिद पकड़ के बैठे हैं, क्योंकि ये ज़िद्दी है, ठीक है। आपके पर्सन ज़िद्दी बहुत है, ये ये पर्सन का नेचर ही है बॉसी नेचर, ठीक है। ये पर्सन चाहते हैं कि आप ये जैसा कहे, ये जैसा रहे, ये जैसा बोले आपको वैसा आप करो, ठीक है। और अगर आप इनकी बातें नहीं मानोगे, नहीं मानते हो, तो ये पर्सन का फिर मुझे नज़र आता है कि ये पर्सन आपके साथ ऐसा बिहेवियर कर देते हैं।
ठीक, तो यहाँ ऐसा है और ऐसा भी है कि चीज़ें जो है ना, देखो ये पर्सन भी आपसे प्यार करते हैं, ऐसा नहीं है कि इन्होंने खेल खेला है या फिर ऐसा कुछ किया है। तो आप आप जो है अभी इनसे अलग हो और ये भी पर्सन आपसे अलग है, ठीक है। तो ये है अभी अभी रिलेशनशिप की सिचुएशन और कुछ कुछ आधी अधूरी मैंने अभी बताई है फीलिंग्स को लेकर के। सो अब मैं क्लियरली देखूंगी कि आपके पर्सन, ठीक है, आपके पर्सन और आपके बीच क्या आप रोते हो उनके लिए या फिर वो रोते हैं आपके लिए, दोनों के लिए हम देखेंगे, ठीक है। तो चलो फिर देखते हैं कि आपके जो पर्सन हैं, ठीक है, वो आपके लिए रोते हैं या नहीं और आप उनके लिए रोते हो या नहीं। तो दोनों की मैं फीलिंग्स को देखूंगी, ठीक है। सो पहले मैं आपकी फीलिंग्स को देख रही हूँ, उसके बाद मैं आपके पर्सन की फीलिंग्स को देखूंगी। अच्छा, आ, मुझे एक सॉन्ग चैनल हो रहा है, मैं चाहूँ तुझे तू चाहे किसी और को यारा, है ना। ये सॉन्ग आप लोग मुझे लगता है कि सुन रहे हो, आपके दिल में ऐसा है कि ये बंदा या बंदी जो भी है किसी और से बात कर रहा है, किसी और से रिलेशनशिप में जा रहा है, रिलेशनशिप किसी और के साथ है इस बंदे का, ऐसा मुझे फील हो रहा है। और ये आप सॉन्ग सुनते हुए मुझे नज़र आ रहे हो और ये सॉन्ग सुनते हुए आप रो रहे हो, तकलीफ़ में हो, ठीक है। ये कुछ लोगों का मुझे ये नज़र आ रहा है, ठीक है। आपने सुना होगा ये सॉन्ग, या कुछ लोगों के साथ हो सकता है कि ऐसा हुआ है, ठीक है। कुछ लोग तो अभी मुझे नज़र आ रहा है कि सोच रहे हैं वो सॉन्ग सुनने का, क्योंकि यहाँ पे कुछ कंडीशन इसी तरीके की है कि आपको लग रहा है कि ये पर्सन आपको छोड़ करके किसी और के साथ रिलेशनशिप में आगे बढ़ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये है और मुझे दिख रहा है कि आप पुरानी पिक्स वगैरह भी आपने निकाल के रखी हैं, सारी डिलीट तो नहीं की हैं, एक आध दो बची हुई हैं। आप सोशल मीडिया पे कहीं ना कहीं अपने पर्सन को स्टक कर रहे हो, कहीं ना कहीं देखने की कोशिश कर रहे हो, जानने की कोशिश कर रहे हो कि इस बंदे या बंदी की लाइफ में क्या चल रहा है, किसी और के साथ रिलेशनशिप में है या नहीं है, या फिर ये मेरा भ्रम है, है ना। तो कुछ यहाँ पे इनके फ्रेंड्स को लेकर के भी कुछ चीज़ें आप दोनों के बीच में हुई हैं जो कि मुझे नज़र आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं और यहाँ पे ऐसा दिख रहा है कि आप उन्हीं सारी बातों को लेकर के टेंशन में आ जाते हो कि पता नहीं सच क्या है, ये लड़का या ये लड़की मुझे ऐसे ठग तो नहीं रहा है, मतलब कि चीट तो नहीं कर रहा है, चीट तो नहीं कर रही है। तो यहाँ पे इस तरह की एनर्जी मुझे नज़र आ रही है, ठीक है। सो ये है। चलो मैं कैंडल को चेंज कर लेती हूँ यहाँ पे। ओके ठीक है, अब देखते हैं, ठीक है। आ, मैं और क्लियर से देखना चाहूँगी कि और क्या FEELINGS आ रही हैं आपकी। ओके, आप एकदम दिख रहा है कि अकेले आप भी कहीं ना कहीं चाँद को देख रहे हो और आप आप मुझे ऐसा फील करते हुए दिख रहे हो। I think आप लोगों ने मुझे वो दिख रहा है जैसे कि दो पार्टनर हैं और दोनों जो है ना एक दूसरे को जो है ना जैसे कि बैठते हैं, बैठ करके और फिर गोद में बैठना और फिर यहाँ पे मतलब कि जो फीमेल पर्सन होती है वो गोद में मुझे ऐसा कुछ दिख रहा है कि हाँ ऐसी कुछ यादें हैं जो आप याद कर रहे हो अपने पर्सन के साथ, ठीक है। तो वो मुझे नज़र आ रहा है। एक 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 गुलाब का रेड कलर का फूल नज़र आ रहा है मुझे कि आपके आ, आपका कुछ ऐसा ऐसा है जो आप याद कर रहे हो, वो रेड रोज़ और परफ्यूम और ये सारी चीज़ें जो है ना वो याद आ रही हैं आपको। अपने पर्सन के साथ बीते हुए पल आप काफ़ी याद कर रहे हो और याद करके वही है कि आँखों में आँसू आ रहे हैं, तकलीफ़ हो रही है, अपने आप को संतावना दे रहे हो कि चलो ठीक है, उसने मुझे मेरे साथ खेला है तो ठीक है, ये उसका कर्मा है। कहीं हद तक अपने आप को आप संभालने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है। आप बहुत बहुत संभाल रहे हो अपने आप को, यहाँ पे मुझे ये नज़र आ रहा है, ठीक है ना। सो आप जो है ये एनर्जी में हो। वहीं मैं आपके पर्सन की देखूं, आपके पर्सन का मैं अब देखूंगी कि आपके पर्सन जो है वो आपके लिए रोते हैं या नहीं, तो देखते हैं। ओके, सो ये पर्सन का दिखता है जैसे कि uh, ये ये भी एक सॉन्ग गुनगुना रहे हैं, चाँद में ना नाराज़ है ना बात करे ना मिलता है, है ना। सो ये ये सॉन्ग मुझे चैनल हो रहा है और दिख रहा है कि आपके पर्सन कहीं ना कहीं इन्होंने अपनी या तो कॉलर ट्यून में सेट किया है या फिर ये गुनगुना रहे हैं, क्योंकि इस तरीके का जो है ना कुछ ना कुछ मुझे नज़र आ रहा है। इस पर्सन ने या तो अपलोड की है, ये ये सॉन्ग अपलोड किया है सोशल मीडिया पे, बहुत ही मतलब कि आजकल में इस पर्सन ने या तो अपलोड किया है, ऐसा कुछ मुझे नज़र आ रहा है, ठीक है। तो दिख रहा है कि आपके आपके जो पर्सन है ना, काफ़ी ऐसा, ऐसी एनर्जी में है कि आपको मिस बहुत करते हैं ये पर्सन। ये पर्सन आपको भी बहुत हद तक याद करते हैं। और यहाँ पे मुझे कार्ड्स में दिखता है कि आपके आपके जो पर्सन है ना, एक अलग सी एनर्जी में है, एक अलग सी वाइब में है। ठीक है, ये पर्सन यहाँ पे दिख रहा है कि सोशल मीडिया पे कुछ लोगों के पर्सन टाइम स्पेंड कर रहे हैं और आप लोग सोच रहे हो कि हाँ सोशल मीडिया पे ये ऑनलाइन है, कहाँ बातें हो रही हैं, कहाँ क्या हो रहा है, है ना। तो ये है, ये पर्सन भी आपको ऑनलाइन चेक करते रहते हैं, ब्लॉक किया होगा तो किया होगा, बट इस पर्सन का है कि हाँ ये पर्सन ऑनलाइन चेक करते रहते हैं आपको, आप ऑनलाइन आ रहे हो, ठीक तो हो ना, आपकी चिंता इनको बनी रहती है, ठीक है। यहाँ पे यही दिखता है। आप, आप, आपको लगता है कि ये पर्सन किसी और के साथ है, इस पर्सन को लगता है कि हाँ वो किसी और के साथ है, तो यहीं से मिसअंडरस्टैंडिंग शुरू होती है। यहाँ दोनों ही एक दूसरे पे ट्रस्ट नहीं कर रहे हो, तो थोड़ा सा मुझे दिख रहा है कि इतना प्यार रहते हुए भी अगर ट्रस्ट इश्यूज़ है तो फिर रिलेशनशिप रहने ना रहने का कोई फ़ायदा नहीं है, है ना। तो दिख रहा है कि आपके जो पर्सन हैं काफ़ी हद तक आपसे कनेक्ट होने की कोशिश करते हैं, ये आपको महसूस करते हैं, इनकी इनकी चाहत मुझे नज़र आ रही है। ये महसूस करते हुए लगातार आपको आपसे कनेक्ट होते हुए ये पर्सन मुझे नज़र आ रहे हैं। एकदम से लगातार इस पर्सन का कनेक्शन मुझे नज़र आ रहा है। ये पर्सन चाहते हैं कि आपके साथ कनेक्ट हो, बट आपको भी ट्रस्ट नहीं है इस पर्सन के ऊपर और इस पर्सन को भी उतना ट्रस्ट नहीं है आपके ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ चुका है, यहाँ पे आ चुका है दूरी, ठीक, आप दोनों के बीच में दूरी आ चुका है, जो कि दिख रहा है कि आपके जो पर्सन है एकदम से इन दूरियों को एकदम संभाल नहीं पाते हैं। क्या होता है ना कि कितना भी इग्नोर करे आदमी, कितना भी कुछ करे, लेकिन क्या है कि यादें हैं, प्यार है, इकरार है, तो इस रिलेशनशिप में आना और इसके बारे में सोचना लाजमी है, है ना। तो क्या है ना कि हम जब भी रोते हैं, आपके पर्सन रोते हैं या नहीं, हम ये बात कर रहे हैं, तो वही मैं आपको बता रही हूँ कि आपको ये पर्सन महसूस करके आपके लिए ये रोते हैं, ठीक है। यहाँ पे वही है कि ये चाँद को देख करके ये पर्सन रोते हैं, अंधेरे कमरे में ये पर्सन रोते हैं, ये पर्सन आपकी पिक्स देख करके रोते हैं, ये पर्सन आपको महसूस करके रोते हैं, ठीक है। यहाँ पे इनका रोना, इनका महसूस करना, ये मुझे क्लियरली दिखता है, क्योंकि ये पर्सन को FEELINGS हैं, रियली में ये पर्सन आपसे प्यार करते हैं। और एक मैंने पहले भी कहा कि सोलमेट कनेक्शन है आप दोनों का, सो वो तो फील कर लेते हैं ना कि हाँ हम हमारा पर्सन परेशान है या हम परेशान हैं, सो वो फील कर लेते हैं, ठीक। तो ये मुझे नज़र आता है कि एक, एक अलग एक कनेक्शन है दिल से दिल का। पहले भी मैंने कहा आपको, पहले ही जब मैंने कैंडल्स जो है जलाई और गिराई तो इसमें वो मुझे दिल दिख रहा था, ठीक है। तो आपके पर्सन दिल से प्यार करते हैं आपको, ठीक। यहाँ पे स्माइली भी दिख रही है कि हाँ ये पर्सन चाहते हैं आपके साथ आगे बढ़ना, अपना हाथ आगे करना, आपका साथ चाहिए इस पर्सन को। तो मुझे क्लियरली दिखता है कि ये पर्सन आपके लिए है और आप इनके लिए हो। आप दोनों टेबल टॉक करो, ठीक है, बात करो, दोनों ईगो में बैठे रहोगे तो कुछ नहीं होगा, ठीक है। जिनके साथ भी ये प्रॉब्लम है आप लोग प्लीज़ एक बार बात करो। मिसअंडरस्टैंडिंग्स अच्छे अच्छे रिश्तों को ख़राब कर देती है। यहाँ पे एंजल्स भी आपको बता रही हैं कि आपको बात करनी चाहिए, ठीक है। बात करोगे सारे चीज़ों का हल निकलेगा, ठीक है, सारी क्लियरिटी आ जाएगी, ठीक है। और विश्वास पे ही रिश्ते चलते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको बात करनी है अपने पर्सन से। ये पर्सन आपसे बात करने के लिए रेडी भी हो जाएंगे अगर आप इनसे बोलते हो कि हाँ मुझे आपसे मिलना है, बातें करनी है, ये पर्सन रेडी भी हो जाएंगे आपसे मिलने के लिए, ठीक है। क्योंकि ये पर्सन भी चाहते हैं कि आप दोनों का जो रिलेशन है वो अच्छा हो जाए, ठीक है ना। सो यहाँ मुझे यही नज़र आ रहा है आपकी रीडिंग में, ठीक है। सो ये है रीडिंग को अब हम ख़त्म करते हैं, ठीक है ना। मिलते हैं अगली रीडिंग में फिर, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.